सो हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम लोग इस तरह का लाइव code editor बनाने वाले हैं। तो हम इसको रन करके देखते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे h1 and इसको हम लोग कॉपी करेंगे, this is my new code, and यहाँ पर हम लोग लिखेंगे CSS h1 colour blue। So जो यहाँ पर हमने पहले कुछ HTML लिखी है, उसके ऊपर हमने CSS introduce की है, तो उसका जो कलर है वो ब्लू हो चुका है। तो इस तरीके से हम लोग जो है वो लाइव code editor बना सकते हैं काफ़ी आसान तरीके से। अब हम लोग इसकी जो कोडिंग है वो देखने वाले हैं कि इसका जो कोड है वो किस तरीके से रहने वाला है। तो हम लोगों ने ओपन कर लिया है VS code. यहाँ पर हम लोगों ने सबसे पहले एक style.css file link करी हुई है। यहाँ पर हम लोगों ने कुछ CSS लिखी हुई है इसके लिए। एंड अब हम लोग मेन जो इम्पोर्टेंट है वो लॉजिक है, तो लॉजिक के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम लोगों ने बॉडी के अंदर एक कंटेनर बनाया हुआ है, फिर कंटेनर के अंदर लेफ्ट, तो ये जो क्लास है लेफ्ट वाली, तो इसको देखते हैं हम लोग। ये जो लेफ्ट वाला पार्ट है इसके लिए हम लोगों ने एक डिव टैग बना रखा है जिसकी क्लास जो है वो लेफ्ट है, और एक राइट बनाया हुआ है। तो यहाँ पर मैं आपको शो करता हूँ, एक लेफ्ट क्लास है हमारे पास एंड एक राइट है, जिसमें हम लोग आउटपुट शो करने वाले हैं राइट वाले में। सबसे पहले हम लोगों ने लेबल दे रखा है इसको, तो लेबल के हमने अंदर HTML लिखा हुआ है और उसके अंदर फिर टेक्स्ट एरिया एक बॉक्स बना रखा है। टेक्स्ट एरिया के अंदर बेसिकली जिसकी जो ID है वो HTML code है। ऑन की अप, ये फंक्शन क्या करता है कि जैसे ही हम लोगों ने यहाँ पर आ जाते हैं, जैसे ही हम लोगों ने यहाँ पर ये लिखा h1 और जैसे ही हम यहाँ पर लिखते हैं यस, तो जैसे ही S press किया हम लोगों ने, तो प्रेस करते ही हमारा कोड रन हो चुका है। तो बेसिकली की को होल्ड करते हैं और जैसे ही हम लोग की को लीव करते हैं तो on key up function call करता है, किसको, एग्जीक्यूट फंक्शन को। एंड हम लोग देखने वाले हैं javascript के अंदर हम लोगों ने एग्जीक्यूट फंक्शन को यहाँ पर कोड कर रखा है, वो हम लोग थोड़ा बाद में देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों ने लेफ्ट के अंदर तीन बॉक्स बना रखे हैं, एक बॉक्स HTML के लिए, दूसरा CSS के लिए, तीसरा javascript के लिए।
ठीक है। तीनों के लिए हम लोगों ने टेक्स्ट एरिया बनाया रखा है जिसके अंदर हम लोग कोड कर सकते हैं। यहाँ HTML, यहाँ javascript and यहाँ CSS। So I think आप लोग ये जो पार्ट है वो समझ चुके होंगे। अब हम लोग डिव टैग के अंदर आते हैं जिसकी जो क्लास है वो राइट है। राइट के अंदर हम लोगों ने एक लेबल दे रखा है आउटपुट, जो कि यहाँ पर शो हो रखा है आपको। एंड फिर आई फ्रेम टैग के अंदर हम लोगों ने एक आईडी दे रखी है आउटपुट नाम से। नाउ अब हम लोग आ जाते हैं इसके लॉजिक पे, बेसिकली javascript पे। सो हम लोगों ने सबसे पहले एक फंक्शन बना रखा है जिसका नाम है एग्जीक्यूट। उसके अंदर हम लोगों ने जो चार वेरिएबल है वो बना रखे हैं, HTML code, CSS code, JS code and output नाम से। सो पहली जो लाइन है वो क्या करेगी, यूज़र जो HTML code input कर रहा है टेक्स्ट एरिया के अंदर जिसकी ID HTML code है, मीन्स यहाँ पर HTML वाले टेक्स्ट एरिया के अंदर यूज़र जो चीज़ भी एंटर करेगा वो चीज़ जो है वो कहाँ पर आ जाएगी, HTML code के अंदर आ जाएगी बेसिकली, ठीक है। उसी तरीके से CSS code, document dot get element by ID CSS code dot value, जो CSS code कहाँ पर है, यहाँ पर CSS code ये रहा टेक्स्ट एरिया के अंदर। तो इस CSS code जो है यहाँ पर दिखाता हूँ मैं आपको, इसके अंदर यूज़र कोई भी चीज़ एंटर करेगा तो डायरेक्टली वो किसके अंदर आ जाएगी, हमारे CSS code वाले वेरिएबल के अंदर आ जाएगी। उसी तरीके से javascript के अंदर कोई यूज़र कुछ भी एंटर करता है तो जो हमारी टेक्स्ट या जो भी कोड है वो स्टोर हो जाएगा JS code नाम के वेरिएबल के अंदर। तो बेसिकली इस तरीके से इन तीनों वेरिएबल के अंदर जो यूज़र एंटर कर रहा है कोड वो स्टोर हो जाएगा पहले। उसके बाद फोर्थ जो वेरिएबल है वो हमने बनाया हुआ है आउटपुट नाम से। बेसिकली आउटपुट जो वेरिएबल है वो क्या करेगा, कंबाइंड जो आउटपुट होगा HTML, CSS and JavaScript code का वो हमें शो करेगा। एंड इस लाइन में हम लोग देखते हैं output dot content document dot body dot inner HTML। So basically सबसे पहले CSS code को ये स्टाइल टैग के अंदर रैप करेगा, उसके बाद इसको कॉन्केनेट करेगा HTML code के साथ एंड उसके बाद ये रन होगा। एंड इसके बाद वाली लाइन में javascript रन होने वाली, इस लाइन से जो है हमारा javascript का कोड रन होगा। सो बेसिकली यहाँ पे भी ये चीज़ रन हो रही है आउटपुट पे और ये चीज़ भी हो रही है आउटपुट वेरिएबल। सो जो फाइनली हमारा कंबाइंड आउटपुट होगा वो एक ही वेरिएबल के अंदर आएगा और उसको हम लोग शो करेंगे कहाँ पे, इस आई फ्रेम टैग के अंदर, जो कि बेसिकली यहाँ पर शो हो रहा है हमें। So this is for today guys. इस तरीके से आप लोग जो है वो front end code editor को बना सकते हो। इस पूरे कोड का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप इसको वहाँ से रेफ़र कर सकते हो। Thank you for watching guys.